आज तारीख है 10 मार्च 2022, समय हो गया है one zero double pin one zero four P M, one zero double pin zero four P M. हे पाकिस्तान के निरीह प्राणियों, हे भारत के भारतीय जनता पार्टी को वोट दे करके सत्ता में लाने वाले निरीह प्राणियों, तुम्हारा संसार में आना व्यर्थ हो गया। नियम अनुसार भारत और पाकिस्तान की विपक्षी पार्टियों में जिन्होंने भी सत्ता पक्ष के नोटबंदी का विरोध किया था, वही भारत के नागरिक कहला पाएंगे, मेरा ऐसा मानना है। श्री सूत जी से प्रश्न किया गया। भाई साहब आप कौन हो? अरे यार मैं वहीं बगल में बैठा हुआ सुन रहा था। अच्छा। श्री सूत उवाच, भूतनी वालों, महात्मा गांधी सूत निकालता था। चरखे में से सूत उसी प्रकार निकालता था जिस प्रकार मकड़ा गाड़ी सूत होता है। मकड़ी के पीछे से निकलने वाले को सूत क्यों कहा जाता है? तो क्या मैं जान सकता हूं, क्या यह वही सूत है जो भारत में और पूरे विश्व में स्पाइडर नेटवर्क बनाता है? चाय पीजिए। अबे बीच में ना बोल तू, एक गिलास चाय लाके बोलता है चाय पीजिए। आप पी लीजिए, हम अपने लिए खुद मंगा लेंगे। किस्मत में लिखे हो लोड़े तो कहां मिलेंगे पकौड़े। हितेश के घर में आके पकौड़े खाने वालों, हे पकोड़े की दुकान वालों, तुम्हारी दुकान के पकोड़ों, कृपया करके समोसे और समोसे को ही पकोड़ों की श्रेणी से दूर रखा जाता है। ब्रेड पकोड़े भी पकोड़े हैं। ट्रैफ़िक पुलिस ने अगर आपको पकड़ लिया तो बाज़ार में जाके चार ब्रेड पकोड़े खरीद के सुपर वॉइस में उसका खर्चा ट्रैफ़िक पुलिस को देना ना भूलो। ऐसे ऐसे कोड छुपे हैं। मौलाना मसूद अजहर, मलकासुर की विद्या आपके घर में पाई जाने वाली दाल मलका ही मोहिनी का, महामोहिनी का जो समुद्र मंथन में निकली थी, उसका परम भोग है। तो ये सुनो, तू बीच में ना बोल बे। साहब मैं तो सबको चुप करा रहा हूँ। अब ऐसे चुप कराएगा तो मुझे लगता है मैं ही ना बोलूँ इस समय। बार बार गिलास दिखा करके तू क्या कहना चाहता है? मैं कह रहा हूँ साहब चाय पी लो। हाँ तू रहने दे, मैं ही पी लेता हूँ। तुम्हें मैं बार बार समझाता हूँ, हे भारतवासियों, स्वर्गवासी की इच्छा रखने वालों, तुम्हें मोदी एनआरसी में वेरीफाई करके नरकवासी बनाना चाहता था। एनआरसी को लिखोगे तो नरक कहलाता है। और यकीन जानिए, नरक में जाने के लिए तुम्हें धन की आवश्यकता नहीं है। यह वही हितेश मंडल है जिसने कहा था, हीरे कमा लो, जवाहरात कमा लो, और कमा लो मोती, लेके कैसे जाओगे वहाँ कफन में जेब नहीं होती। क्योंकि बेटा मेरी बात मान जाओ, इसने आज जो कहा मैं उसी बात को कह रहा हूँ, नरक में तुम्हें जाने के लिए धन की आवश्यकता नहीं होती है। ये सिग्निफिकेंस मैं तुम्हारे को बार बार समझा रहा था। अब ये तुम्हें ऐसे नलाएगा जैसे एक व्यक्ति अपने प्यारे से कुत्ते को, अरे यार तू क्या कर रहा है यार, तुम बीच में ना बोलो, हमें बोलने दो।
यदि विश्व में यूएन वाटर वाले ना होते तो बेटा तुम भी लक्की की तरह रेड पे जाते और पेप्सी कोला से पिछवाड़ा धो रहे होते। तो इन्वेस्टिगेशन में पता लगा कि लक्की को उड़ाने वाले, जी हाँ, पेप्सी कोला के ही डिस्ट्रीब्यूटर थे। उनको इतना बुरा लग गया तेरी माँ का भोतड़ा, तू क्या समझता है बे? अबे पीने के लिए दी थी, धोने के लिए थोड़ी दी थी। कोल्ड ड्रिंक में कोकीन दे दी, कोक में। चाय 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 के बाद लक्की ने क्या करा, उसे उसे पुड़िया लेके आया कोकीन की लक्की, और उसने ना कोका कोला या पेप्सी कुछ खरीदी। उसको एडवाइस की, उसने क्या करा, बस कोक उसमें डाली, कोक में कोकीन डाली और
अबे चुप रहते हूँ और तेरा लक्की हमें नहीं सुनना है, समझ गया? मेरी तू इस समय कथा गाथा में बीच में ना बोल। एक सौ निन्यानवे के रिचार्ज से डाटा पैक के लिए जूझने वाले हितेश,
दिमाग की माँ बहन मत कर, मैं तुझे पहले बता दे रहा हूँ।
तू हमसे क्या बोलेगा बे? तेरे को हमेशा इसी बात की चिंता रहती है, तेरा इंटरनेट खत्म हो गया तो रिचार्ज कैसे होगा? तेरी हिम्मत कैसे हुई? तूने मेरे को क्या बोल दिया? तूने मुझे पहचाना नहीं। मैं वही सूत हूं जो हर ग्रंथ में मिलता हूं। मकड़ा गाड़ी सूत किस भूतनी वाले ने बोला था बे?
मैंने कहा बोला जी, मैं तो सुनता ही आया हूं।
अबे भोसड़ी वालों, बहन के लौड़ों चूतियों, हम असली देवी देवता हैं। हम हितेश के द्वारा ही आपसे बात करते हैं। मैं वही हूं जिसने तुम्हें भगवान श्री कृष्ण की रासलीला के उनके सेक्सुअल मेंशन के बारे में बताया था। मैं वही हूं जो तुम्हें यह बताता हूं, प्रभु श्री राम आज तक एक ही व्यक्ति को ढूंढ रहे हैं। किस मां के लौड़े ने बोला था कि श्री राम ने एक पत्नी व्रत धारण करने की कसम खाई है।
प्रभु आप रहने दो आपका।
अबे तू चुप रहे, तू बीच में कैसे बोल रहा है बे? इतने बड़े ग्रंथ लेके आया है, इसको पढ़ना शुरू कर।
आप पढ़ लूंगा।
हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बार बार लिखा हुआ आता है श्री सूत उवाच, मैं वही सूत बोल रहा हूं बे। बोल तो इसके आगे की गाली भी सुना दूं।
हमने पहले ही समझाया था, जरा सा भी कुछ हुआ तो हम तो अपने लोक में ही रहेंगे, पिटेगा फिर से मंडल। मैं इसीलिए जानना चाहता था, मैं ब्रह्मा के पास पहुँचा तो वहाँ जाके देखा कमल के ऊपर एक कुत्ता बैठा हुआ है। मैंने कहा, अरे प्रभु ब्रह्मा, कुत्ता उधर से जो है पूछ हिला रहा था। मैंने कहा, अबे यार, ये क्या हुआ? तो उधर से सुपर वॉइस मिली और वहाँ से छुप के प्रभु विष्णु बोलते, अबे सूत, तू जानता नहीं है, मंडल ने जो है ब्रह्मा पे पाशुपतास्त्र चला दिया, इसलिए ब्रह्मा जो है कमल पे बैठे बैठे ही कुत्ता बन गया। <laughs> मतलब ये जो ब्रह्मा बना फिर रहा था, ये कहीं आईबी वाला तो नहीं था। मैं तो ब्रह्मा से पूछने गया था, अबे तुझे बनाना ही था, हमारे भी शरीर पे कोई निशान बना देता, ये मंडल के हाथ में तूने रच क्यों लिख दिया बे? हम सारे देवी देवता क्या मर गए थे? देखो जरा, स्वर्ग के अंदर इसने वो उधम मचाया कि इसने इंद्र और इंद्राणी पे भी, हम तो सोच रहे थे कि ये बहुत बेईमान है, इंद्राणी के चक्कर में हम भी स्वर्ग जाना चाहते थे, पता चला कि इसने इंद्र और इंद्राणी पे ब्रह्मास्त्र चला दिया। अबे यार, ये कैसा घोर अनर्थ किया, तूने दोनों को ही बख्श दिया और प्रभु श्री कृष्ण के गौलोक में भेजा तो वहाँ से लात खा करके ये फिर बाहर आया और बाहर आने के बाद इंद्राणी ने इतना मारा, कहा अबे उल्लू के पट्टे इंद्र, तेरे से बढ़िया तो मंडल से ही सेटिंग कर लेती। धरती पे इतनी लुगाइयों से सेटिंग करके बैठा है कि इसकी माँ को जो इसके बाप की पेंशन मिलती है, बेटा पैर और गोड़ लगाई में जो नेक खर्च होने वाला है, इसकी माँ को उसी के कारण बीमारी हो रही है। <laughs> इसकी भाभी इसकी भाभी के बीपी हाई इसलिए हुआ है, सोच रही है इतनी सारी जो ये शादियाँ कर रहा है, इन सबको मैं एक एक जोड़ा भी अगर शादी का देना शुरू करूँगी तो मेरी तो सब सारी जमा पूंजी चली जाएगी। <laughs> उधर सरस्वती का हाल देखो। सरस्वती के हालात ऐसे हो चुके हैं कि मंडल की किताब पढ़ने के लिए इसके कान के पास आकर के सुपर विजुअल देख रही है और पिटते फिर से फिर ये धरतीवासी हैं। हम देवी देवताओं को तुम चूतिया मत समझना, तुम्हारी हम वो माँ चोदेंगे कि तुम्हारे बाप ने भी नहीं चोदी होगी। हमसे बड़े कलाकार तुम ना थे, ना कभी हो सकते हो। प्रभु ऐसा है, मैं चाय पीना शुरू करूं। अबे मंडल, जिस दिन तूने ब्रह्मांड विजय पढ़ी, हमने उसी दिन जाके कात्यायनी से पूछा था, हे कात्यायनी, वो धरती पे जो मनुष्य दिख रहा है, उस मनुष्य ने ब्रह्मांड विजय पढ़ी है और पूर्ण विधिवत तरीके से पढ़ रहा है। अब सारे देवी देवताओं को इसको पढ़ाना पड़ेगा, यह ब्रह्मांड विजय पढ़ेगा तो हम क्या जाके वापस अपनी माँ के भोसड़े में रहेंगे? तुम क्या समझ रहे हो बे? तुम हो कौन कात्यायनी? इन साली लुगाइयों के चक्कर में पूरे देवलोक की माँ चुत के हाथ में आ गई है। कात्यायनी को हमने पहले कहा था, ये ब्रह्मांड विजय जैसी कोई चीज मत बनाइयो, और बनाइयो तो मंडल को ना पढ़ने दियो। ये पढ़ने में इतना जिज्ञासु रहा कि इसको हमने जो है अयोध्या में भी नहीं पढ़ने दिया, वहां से इसको निकालवा करके हमने इसको वन में भेजा। वन से ये नहाने क्या गया सरयू में, पूरे अयोध्यावासी को सरयू में कुदवा करके वापिस ये अपने घर आ गया।
रुक जाओ प्रभु, देखो ऐसा है सूत जी, आपकी बात बिल्कुल सही है, ये समझा दो एक सरस्वती और बाकी इनको।
अबे क्या समझा दे तू, क्या कहना क्या चाहता है हमें? तेरे चक्कर में पूरे ब्रह्मांड में सभी देवताओं की लुप लुप हो रखी है।
नहीं वो तो ठीक है आपकी बात। बेटे तुम बीच में तुम सब जरा साइड होके बात करो, मुझे एक और कथा लिखनी है अभी। श्री सूत वाच, और आने वाले भविष्य में तुम हितेश को संसार में एक नए देवता स्वरूप में देखोगे, और यह सारी बात मैं लिख के ही रहूंगा, देख लेना।
कोई नहीं बचने वाला। मैं इतना कठोर हूँ कि मैं तो महादेव की भी सारी बातें बता देता हूँ और ऐसे ऐसे ग्रंथ लिखूँगा कि तुम ज़िंदगी भर याद रखोगे। इन मीडिया वालों की माँ का भोसड़ा, मेरे से बड़े तुम मीडिया रिपोर्टर नहीं हो सकते हो, तुम मेरे से बड़े न्यूज़ रीडर नहीं हो सकते हो, सूत से बड़ा कोई भी न्यूज़ रीडर नहीं हो सकता है। ब्रह्मांड काल के, ब्रह्मांड की उत्पत्ति से लेके अब तक पृथ्वी लोक में भी मेरे ही द्वारा बताए गए ग्रंथ चलते हैं। मोहम्मद की माँ का भोसड़ा तुझे मैंने पढ़ाया था बे, यहाँ पे पुराण है, तू कुरान पढ़ ले। मंडल तेरे लिए मैंने अगर चुरान ना लिखवाई तो मेरा नाम भी सूत नहीं। प्रभु ऐसा है, बातें आपकी सारी सही है। अबे हमारी तो बात सही होती है। नहीं, वो सारी बात आपकी ठीक है। मैं ये कह रहा हूं आपसे कि डबल वॉइस एसपीजी, अबे ये लोग क्या जाने एसपीजी क्या होता है, हम क्या अंग्रेजी नहीं पढ़ सकते? हमने तो खुद ही इनको समझाया था। अबे थोड़े बहुत मार के इधर उधर फेंकते हैं, थोड़ी उधर उधर फेंकते हैं, कुछ अमेरिका गिरते हैं, कुछ ऐसी जगह गिरते हैं जहां इन्हें कुछ नहीं आता तो अपनी जैसी मर्जी भाषा में बात करते हैं। अगर हम लोग अपने ग्रंथों का ट्रांसलेट किसी और, अबे तेरे हाथ जोड़ लूंगा भैया, इसकी ट्रांसलेशन बंद करवा दे। मैंने तो कहा था संस्कृत के अलावा मत करना। नहीं नहीं ऐसा तो नहीं। अबे संस्कृत और हिंदी में कोई फर्क नहीं है जी। एक बार महादेव अपनी महासंगनी के साथ विराजमान थे, कहते आओ डार्लिंग तुम्हें पहाड़ों में ले चलता हूं तो और, और तुम्हें अमर कथा सुनाता हूं। मतलब अबे अब भी नहीं समझा और क्या बोलेगा बेटा? धर्म अनुसार कथा में हनीमून पर जाने का <laughs> यही एक तरीका होता है और कुछ नहीं होता। और ये बहन के लौड़े चूतिए हिंदू, अबे पीछे पीछे कहां जा रहे हो तुम, पागल हो गए हो। बेटे मंडल, आज मैं तुझे परम ज्ञान देता हूं ब्रह्मांड का, और ब्रह्मांड का परम ज्ञान एक ही है, अमर कथा एक ही है बेटा, और वो है और सिर्फ और सिर्फ पिस्टन के इंजन का आविष्कार करने वाला अपने आप को ज्यादा बड़ा समझता है। हमने करवाया था वे पिस्टन का आविष्कार, और वर्ल्ड का नेचुरल पिस्टन संसार में हम बंद नहीं होने देंगे। <laughs>